Welcome to YouTube channel of Vertex. Vertex के यूट्यूब चैनल में आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। हम ये सीरीज चला रहे हैं फंडामेंटल्स ऑफ english grammar की सीरीज, और इसमें हम कई सारी चीजें अभी तक डिस्कस कर चुके हैं। बट जैसे ही मैंने पार्ट्स ऑफ स्पीच स्टार्ट किया है, उसके बाद मैं एक एक पार्ट ऑफ स्पीच को डिटेल में समझाऊंगा, जिसमें हम प्रोनाउंस कवर कर चुके हैं, वर्ब्स कवर कर चुके हैं। और आज जो मैं आपके सामने टॉपिक लेकर के आया हूं वो है एडजेक्टिव्स, यानी विशेषण। हम एडजेक्टिव्स की बात करेंगे, उनके टाइप्स की बात करेंगे, कहां एडजेक्टिव्स को इस्तेमाल कर सकते हैं, कहां नहीं कर सकते हैं, उसकी बात करेंगे, ताकि आज इस वीडियो में आपका जो एडजेक्टिव का कंफ्यूजन है, उससे रिलेटेड जो भी कंफ्यूजन है वो दूर हो जाए और आप एडजेक्टिव्स को अपने सेंटेंसेस में, अपने डेली लाइफ में इस्तेमाल करने में आसानी महसूस करें। ये पूरा सीरीज इसी चीज पे टारगेट करता है कि आपके अंग्रेजी में, english grammar में जो पार्ट्स ऑफ स्पीच की दिक्कत है वो सारी दिक्कत दूर हो जाए। तो हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चलिए इंट्रो हो जाए थोड़ा सा। इंट्रो जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, चैनल का प्रमोशन भी तो करना है। तो इंट्रो शुरू करते हैं और इंट्रो के बाद हम स्टार्ट करेंगे एडजेक्टिव्स और उसके टाइप्स के वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को मैं बोलना चाहूंगा कि आप लोग अगर नए हैं तो जल्दी से जल्दी फटाफट वहां नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसको दाब दीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दाब दीजिए ताकि आप हमारे अपडेट्स को रेगुलरली पाते रहें, हमारे वीडियोस को रेगुलरली देखते रहें। तो आखिर एडजेक्टिव्स होते क्या हैं? हम जनरली क्या करते हैं ना कि डे टू डे लाइफ में हम लोगों से मिलते हैं, कई तरह के लोगों से मिलते हैं, कई चीज़ों को देखते हैं, कई जानवरों को देखते हैं और उनको देख करके हमारे मन में उनकी तारीफ करने की ख्वाहिश आती है, या मे बी उनके बारे में कुछ कहने की ख्वाहिश आती है, या हम किसी खूबसूरत लड़की को देखते हैं तो भाई अगर वो ज़्यादा खूबसूरत है तो उसकी तारीफ़ करने को दिल करता है। अगर कोई गुस्से वाला आदमी है तो उसके बारे में अच्छी बातें में भी हम नहीं करें या किसी कोई हमें पसंद नहीं है तो उसके बारे में बुराई करने का भी मन कर सकता है। अब ये जो अच्छाई बुराई ये सारी बातें जो अपने मन की इच्छाएं, अपने अंदर की जो आ, कहते हैं ना भड़ास मिटाने के लिए जो शब्दों का इस्तेमाल हमको करना पड़ता है, उन वर्ड्स को ही एडजेक्टिव्स की कड़ाही में तराशा गया है।
तो जो हम अपनी फीलिंग्स जो एक्सप्रेस करते हैं किसी पर्टिकुलर नाउन के लिए, उस चीज को एक्सप्रेस करने के लिए हमको एडजेक्टिव्स का सहारा लेना पड़ता है। ओके, तो अब हम यहाँ पर एडजेक्टिव्स को डिस्कस करेंगे और डिटेल में मैं आपको उसका डेफिनेशन, उसके टाइप्स का डेफिनेशन, उसके एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊंगा, ताकि एडजेक्टिव्स का सारा जो कॉन्सेप्ट है आपका क्लियर हो जाए, सारी कंफ्यूजन दूर हो जाए। ओके, तो जब हम एडजेक्टिव्स की बात करते हैं, आ, बहुत सिंपल सा डेफिनेशन होता है इसका कि adjective is a word which qualifies a noun. Okay, तो अगर हम बात करें Adjective के डेफिनेशन की, ओके, तो ये बहुत सिंपल है और इसको हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि it is a word, it is a word which qualifies a noun. ये क्या करता है? क्वालिफाई करता है नाउन का। अब क्वालिफाई करने का मतलब क्या हुआ? यानी एडिशनल इंफॉर्मेशन देता है उसके बारे में, और जब एडिशनल इंफॉर्मेशन देता है उसके बारे में तो वो आपको नाउन के बारे में और जानकारी दे रहा है, मतलब यही मतलब हुआ है ना। और हाँ, आ, मैं आपसे ये चीज भी कहना चाहूंगा कि आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, मजा आने वाला है। ओके, <clears throat> तो हम Adjective की बात करते हैं। It is a word which qualifies a noun, एक ऐसा वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई करता है। ओके, तो एग्जाम्पल की बात करें हम, जैसे हम बात करते हैं ब्यूटीफुल की, इस वर्ड की, या हम बात करते हैं अगली की, या हम बात करते हैं एंग्री की, या सैड, हैप्पी, फास्ट, एटसेट्रा। ओके, ये सारे वर्ड्स आपको क्या करते हैं, किसी नाउन के बारे में बताते हैं कि वो पर्टिकुलर नाउन जिसके बारे में बात हो रही है वो कैसा है। ब्यूटीफुल है, अगली है, एंग्री है, सैड है, हैप्पी है, फास्ट है। और इसके लिए वो नाउन के साथ में भी लग करके आ सकता है सेंटेंस में, या नहीं भी लग सकता। यानी Adjective जब भी इस्तेमाल होगा नाउन के साथ इस्तेमाल होगा, या तो उसके एग्जैक्ट बगल में रहेगा या सेंटेंस में कहीं पर भी, लेकिन जहां पर भी रहे वो बात नाउन की ही करेगा। जैसे एक, एक सेंटेंस लिखता हूं मैं कि Annie is a beautiful girl. Okay, तो Annie is a beautiful girl. अब हम यहां देखते हैं कि ब्यूटीफुल और गर्ल ये नाउन है, एक साथ नाउन है और उसके साथ Adjective है। तो एनी कैसी लड़की है? तो खूबसूरत लड़की है। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि that girl is beautiful या एनी इज़ ब्यूटीफुल. अगर एनी की ही बात करनी है तो एनी इज ब्यूटीफुल. अब हम देखते हैं यहाँ अलग रह करके भी ये जो Adjective है नाउन की ही बात कर रहा है, कौन खूबसूरत है तो एनी खूबसूरत है, राइट। तो Adjective का काम क्या है, विशेषण का काम क्या है, नाउन की बात करना, नाउन को क्वालिफाई करना। अब हम जानते हैं कि सिर्फ ये चीजें या ये वर्ड्स हम देख रहे हैं जो हाँ बोर्ड पर अभी, सिर्फ यही वर्ड्स आपको Adjective नहीं है। Adjective के कई टाइप्स होते हैं, जो बेसिक टाइप्स हम पढ़ते हैं या जनरली आपको ग्रामर की बुक्स में देखने को मिलेंगे वो छह होते हैं, सिक्स। ओके, हालाँकि आप जैसे जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की तैयारी करेंगे तो आपको अलग-अलग तरीके से अलग-अलग ग्रामर बुक में अलग टाइप्स मिलेंगे, लेकिन बेसिक कैटेगरी जो होती है, सबसे बेसिक कैटेगरी, वो बेसिक कैटेगरी आपको होती है सिर्फ छह। हम चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो Adjective का जो डेफिनेशन है, I hope all of you must have understood. तो जब हम Adjective के डेफिनेशन की बात कर चुके हैं, अब टाइप्स की बात करते हैं। तो टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव्स, अगर हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स की बात करें तो there are six types of adjectives. There are six types of adjectives. इन्हीं को तोड़ मोड़ के, इन्हीं छह टाइप्स को तोड़ मोड़ के हम अलग-अलग नाम दे देते हैं आपको, आ, जो डिफरेंट ग्रामर बुक्स में आपको मिलेंगे। तो पहला जो टाइप है यहां पर वो आपको आता है adjective of quality, adjective of quality. दूसरा जो टाइप आपको यहां पर आता है वो है adjective of quantity, adjective of quantity. इसको हम क्वांटिफायर्स भी कहते हैं, क्वांटिफायर्स। फिर आपको आता है आपको adjective of number, adjective of number, जिनको हम न्यूमरल्स भी कहते हैं, न्यूमरल्स। फिर फोर्थ आपको है पजेसिव Adjective, पजेसिव Adjective. और फिर आपको आता है डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective, डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective. और sixth and the last interrogative Adjective, interrogative adjective. तो ये छह टाइप्स जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पर, ये कोर टाइप्स हैं, बेसिक टाइप्स हैं Adjective के। Adjective of quality, adjective of quantity जिनको हम क्वांटिफायर्स भी कहते हैं, Adjective ऑफ नंबर जिनको हम न्यूमरल्स भी कहते हैं, पॉजेसिव Adjective, डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective और इंटेरोगेटिव Adjective। ओके, अब बारी बारी से हम इसको डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल्स के साथ। ध्यान से देखिएगा, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर थोड़ा भूख लगे, बोरियत फील हो, पॉज कीजिए, कुछ खाइए पीजिए और फिर इस वीडियो को देखिएगा। इंफॉर्मेटिव है, आपके ग्रामर के स्किल को एनहांस करेगा। ओके, तो हम सबसे पहले पहला टाइप डिस्कस करते हैं जो कि है Adjective ऑफ क्वालिटी। अब अगर हम क्वालिटी की बात करें तो ये बात करता है, क्वालिटी क्या होता है, किसी चीज की खासियत होती है, किसी चीज की खास बात होती है। तो Adjective ऑफ क्वालिटी क्या करता है, ये ऐसा Adjective है, an adjective which tells us about the quality of a noun. ऐसा Adjective जो आपको बताता है नाउन की क्वालिटी, नाउन की विशेषता। अब जो एग्जाम्पल्स वर्ड में होंगे ये होंगे आपको, जैसे मैंने कुछ देर पहले ही लिखा, वो ब्यूटीफुल हो गया, एंग्री हो गया, सैड हो गया, इल हो गया, हेल्दी हो गया, स्ट्रॉन्ग हो गया, इस तरह के वर्ड्स। ये सारे के सारे क्या है आपको Adjective ऑफ क्वालिटी है। एग्जाम्पल सेंटेंसेस में अगर हम यूज करें तो हम यहां लिख सकते हैं कि Annie is a beautiful girl. Okay, angry की बात करें, Sharma has been angry since yesterday. Sharma has been angry since yesterday. Again ये यहां पर Adjective की बात कर रहा है, कौन गुस्से में है, तो शर्मा गुस्से में है। Sad, Rohan is sad as he had lost his toy. Rohan is sad as he had lost his toy. तो सैड अगेन आपका क्या है, Adjective है। Ill, Raj is ill. Again ये सब क्या है, क्वालिटी की बात कर रहा है। Healthy, Shankar is A healthy man. Okay, strong, the wooden planks are strong, लकड़ी के प्लैंक्स मजबूत हैं। तो हम देखते हैं यहां पर ये सारे एडजेक्टिव्स आपको नाउन की बात करते हैं, ये सभी नाउन से रिलेट, रिलेट होते हैं। ओके, तो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हमेशा नाउन के क्वालिटी की यानी उसके विशेषता की बात करेगा। सेकंड पे आते हैं अब हम। सेकंड की जब बात करते हैं तो सेकंड एडजेक्टिव जो आपका है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है। Adjective of quantity, okay, quantity हम मात्रा की बात करते हैं, राइट? तो when we talk about quantity, ये क्या होता है, मात्रा की बात होती है, कितनी तादाद में, कितनी मात्रा में बेसिकली। तो it is an adjective, an adjective which tells us about the quantity. अब क्वांटिटी किसकी, of uncountable nouns. Uncountable nouns यानी अनकाउंटेबल नाउन्स की क्वांटिटी के बारे में जो बात करें हम उसको कहते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। जैसे एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं यहां पर सम, फ्यू, हाँ एक और जरूरी बात की जरूरी नहीं कि सिर्फ अनकाउंटेबल नाउन्स और काउंटेबल नाउन्स एज वेल, बस ज्यादातर ये यूज होता है अनकाउंटेबल नाउन्स के लिए भी और काउंटेबल नाउन्स, लेकिन हम एग्जैक्ट नंबर की बात नहीं करते हैं यहां पर। यानी हमको ये पता है कि क्वांटिटी की बात कर रहा है, लेकिन एग्जैक्ट नंबर हमको नहीं पता हो, होता है, चाहे वो काउंटेबल नाउन्स का हो। अनकाउंटेबल नाउन्स के केस में तो होता ही नहीं है, हम उसको काउंट ही नहीं कर सकते। लेकिन काउंटेबल नाउन्स के भी केस में क्या होता है ना कि अगर हम ये यूज करेंगे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी किसी काउंटेबल नाउन के साथ, तो हमको पता है कि एक सर्टेन नंबर है, एक सर्टेन तादाद है, एक सर्टेन मात्रा है, कितनी है एग्जैक्टली ये हमको नहीं पता, बट हाँ कुछ ना कुछ वैल्यू है। तो some, few, many, much, little, तो ये सारे क्या हो गए आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हो गया। एग्जाम्पल में अगर यूज करें हम, सम मैंगोज आर रॉटन, अब कुछ आम सड़े हुए थे, तो ये जो है आपको बेसिकली मैंगो के ही साथ में लगा। नोटिस ये करिए कि सम की जब हम बात करते हैं तो हमें ये पता है कि कुछ आम, लेकिन क्या आपको एग्जैक्ट अमाउंट पता है कि हाँ भाई कितने आम, टोटल कितने आम सड़े हुए हैं? नहीं। तो यहीं पर हम यूज करते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी की। फ्यू की बात करें, few chocolates have melted, कुछ चॉकलेट्स मेल्ट कर चुके हैं। अगेन फ्यू चॉकलेट्स के साथ लग रहा है, Adjective और noun. Many, many students have skipped the school today, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आज school छोड़ दिया है। स्किप मतलब छोड़ देना यहां पर। Again adjective noun. Much, much milk has been spilt, बहुत ज्यादा दूध गिर चुका है। स्पिल मतलब स्पिल का पास्ट tense है स्पिल्ट, यानी गिर जाना। Little, I have little sugar, मेरे पास बहुत कम शुगर है, चीनी है, लेकिन आपको एग्जैक्ट नंबर नहीं पता यहां पर। अब इसको हम इस तरह से यूज करेंगे। एक खास चीज आप इसमें नोट करिए, हम जब Adjective ऑफ क्वालिटी की बात कर रहे थे तो जरूरी नहीं था कि आप Adjective को नाउन के साथ लगा करके रखिए। ओके, यानी Adjective को हम नाउन के साथ लगाकर नहीं रख सक रखते हैं, कोई ऐसी कंडीशन नहीं है, हम अलग से भी ना Adjective को यूज करते हैं। लेकिन यहां हम क्या देखते हैं, Adjective ऑफ क्वांटिटी में ज्यादातर केसेस में, in fact most of the cases में आपको इस Adjective को, यानी Adjective ऑफ क्वांटिटी को आपको नाउन के साथ ही रखना है। हर सेंटेंस में आप नोटिस कर सकते हैं कि Adjective ऑफ क्वांटिटी नाउन के साथ है, आप इसको अलग नहीं कर सकते, राइट। शुगर इज लिटिल ऐसे लिख सकते हैं, बट सेंटेंस थोड़ा अजीब लगेगा, शुगर इज लिटिल, राइट। तो हम इसमें क्या करते हैं, Adjective ऑफ क्वांटिटी में हम Adjective को नाउन के साथ ही रखते हैं, वो ज्यादा मीनिंगफुल लगता है। तो ये आपको जो एग्जाम्पल्स हैं, ये एग्जाम्पल्स हैं आपको Adjective ऑफ क्वांटिटी के। Moving on to the next example, sorry next type, अगले टाइप की अगर हम बात करें, यानी तीसरे टाइप की, तो वो है Adjective ऑफ नंबर। तो जब हम Adjective ऑफ नंबर की बात करते हैं, <clears throat> an adjective, an adjective which tells us the total number or place or position of the noun, यानी ऐसा Adjective जो हमको क्या बताता है नाउन के बारे में कि वो कितनी तादाद में है या कौन से प्लेस या पोजीशन पे है। अब इस बेसिस पर हम क्या करते हैं, न्यूमरल्स, Adjective ऑफ नंबर को हम न्यूमरल्स भी बोलते हैं। इन न्यूमरल्स को हम दो कैटेगरी में बांट देते हैं। ओके, ये दो कैटेगरी आपको होती है, कार्डिनल्स और दूसरी कैटेगरी होती है ऑर्डिनल्स, राइट। तो एक कैटेगरी आपको यहां पर है कार्डिनल्स की और दूसरी कैटेगरी है आपको ऑर्डिनल्स की। तो कार्डिनल्स, ऑर्डिनल्स, हम कार्डिनल्स की जब बात करते हैं तो it is used before a noun to denote its number, कितनी तादाद में है। एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं तो one, two, three, fifty, hundred, thousand, ये सब क्या है? ये कार्डिनल नंबर्स हैं। कार्डिनल नंबर्स हम यूज करते हैं नाउन के साथ ये बताने के लिए कि नाउन कितनी तादाद में है, कितने नंबर में है। और फिर ऑर्डिनल्स की बात आती है तो it is used, it is used with a noun to express its place और पोजीशन। ओके, एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं यहां पर, जैसे first, second, third, fiftieth, hundred, thousand, सबके लास्ट में टी एच लगता चला गया यहां पर। ओके, तो ये आपको कार्डिनल्स हैं, ये आपको ऑर्डिनल्स हैं। यानी हम कार्डिनल्स की बात करते हैं तो ये नाउन के आगे हम लगाते हैं ये डिनोट करने के लिए कि नाउन कितनी तादाद में है, और जब ऑर्डिनल्स की बात करते हैं तो ये नाउन के साथ हम लगाते हैं ये बताने के लिए कि कौन सा प्लेस या पोजीशन है उसका। सेंटेंस में इसको यूज करूंगा तो आपको ज्यादा क्लियर ये पता चलेगा। तो एडजेक्टिव ऑफ नंबर, हाँ एक चीज और, it is used only with, it is used only with countable nouns. आप इसको सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल नाउन्स के साथ ही इस्तेमाल कर सकते हैं। You cannot use this with these with uncountable nouns. चलिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका हम। ओके, अब जब हम एग्जाम्पल की बात करते हैं तो हम पहले कार्डिनल्स की बात करते हैं। तो one book is missing from the shelf, shelf पर से एक किताब मिसिंग है। अब ये देखिए यहां पर कार्डिनल है, वन नंबर की बात कर रहा है, कितनी किताब मिसिंग है, तो एक किताब मिसिंग है। Five children can sit in this car. कितने बच्चे बैठ सकते हैं? तो पाँच बच्चे बैठ सकते हैं इस कार में। अगेन नंबर की बात कर रहा है। 100, 100 tickets were sold yesterday. कल 100 टिकट्स बेचे गए थे। अगेन 100 आपको नंबर है, नाउन के साथ लग रहा है कितने टिकट्स बेचे गए, तो 100 टिकट्स बेचे गए। तो ये तो कार्डिनल्स की बात होगी। ऑर्डिनल्स की बात करते हैं। The first chapter of this book is no more in the syllabus, in the syllabus. तो अब यहाँ देखिए फर्स्ट चैप्टर Adjective और नाउन, राइट। अब यहाँ पर हम देखते हैं ऑर्डिनल यूज हुआ है। He is the last boy to go home. Last boy, again ये भी आपका क्या है, Adjective है। यहाँ पर लास्ट भी Adjective है, नाउन के साथ लगा है। The third flower pot is in my room. तीसरा फ्लावर पॉट मेरे कमरे में है। थर्ड फ्लावर पॉट, अगेन ये Adjective ऑफ नंबर है, ऑर्डिनल्स। तो हम देखते हैं ऐसे हम ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स को यूज कर सकते हैं। यहाँ पे भी नोटिस करने वाली बात यह है कि आपके नाउन के साथ में यूज हो रहा है कार्डिनल्स और ऑर्डिनल्स, यानी Adjective ऑफ नंबर को हम अलग से यूज नहीं कर सकते। हाँ कर सकते हैं कभी कभी, जैसे that boy came first, that man came last, he was the first, इस तरह से हम यूज कर सकते हैं। बट ज्यादातर केसेस में क्या होता है कि ये आपको नाउन के साथ लग करके ज्यादा मीनिंगफुल हो जाता है। चलिए अब इसका एग्जाम्पल भी हमने देख लिया। एग्जाम्पल के बाद अगर हम बात करते हैं अगले टाइप ऑफ Adjective की, यानी चौथे की, तीन हमने डिस्कस कर लिया, तो चौथा बहुत इंपॉर्टेंट है आपको, ये है पॉजेसिव Adjective. अगेन हमने पहले भी जाना है प्रोनाउंस के डेफिनेशन के टाइम में भी कि पॉजेसिव की बात करें, पोजेशन से ये वर्ड आता है जिसका मतलब होता है कोई जागीर, किसी की संपत्ति, मेरी अपनी चीज, अपना पोजेशन, ठीक है। तो पॉजेसिव Adjective क्या है? एन Adjective, अगर हम इसकी बात करें तो an adjective which tells us to whom the noun belongs. Okay, ये ऐसा Adjective है जो हमको ये बताता है कि जो नाउन है जिसके बारे में सेंटेंस में बात हो रही है वो किसका नाउन है। ओके, वो चीज किसकी है। ओके, तो अब अगर हम एग्जाम्पल की बात करें इसके, तो इस केस में भी हमको चार्ट बनाना होगा फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के नाम से। ओके, सिंगुलर भी लेंगे हम और प्लूरल भी लेंगे, दोनों ही केसेस लेंगे हम। और इस चार्ट को आपको याद रखना होगा। इसमें भी हम बात करेंगे किसकी, पर्सन की बात करेंगे, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, ओके, और फिर थर्ड पर्सन। ओके, अब देखते हैं हम इसको जरा पॉजेसिव Adjective को। तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर आपको होगा माई, ओके, और प्लूरल होगा आवर। सेकंड पर्सन सिंगुलर होगा योर, प्लूरल भी सेम रहेगा योर। थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा हिज, हर और इट्स, और प्लूरल होगा इसका देयर। थोड़ा जाना पहचाना लग रहा होगा आपको ये सब। ये बेसिकली अगर हम बात करें पॉजेसिव प्रोनाउन की, तो पॉजेसिव प्रोनाउन आपको सिमिलर है कुछ डिफरेंसेस की तरह से। जैसे पॉजेसिव प्रोनाउन का सिंगुलर फर्स्ट पर्सन माइन हो जाता है, लेकिन प्लूरल आवर्स होता है। तो देखिए आवर में एस लग गया तो वो पॉजेसिव प्रोनाउन हो गया। योर है, अगर योर में एस लगा दिया आपने, योर्स कर दिया, तो ये पॉजेसिव प्रोनाउन है। अगेन हिज भी आपका Adjective की तरह भी काम कर सकता है और प्रोनाउन की तरह भी काम कर सकता है। हर है, आपने हर में एस लगा दिया तो ये पॉजेसिव प्रोनाउन हो गया। इट्स हो गया, आपको Adjective की तरह भी काम कर सकता है और प्रोनाउन की तरह भी। देयर की बात करें, उसके बाद देयर्स आपने लगा दिया, एस लगा दिया इसमें, तो ये आपको प्रोनाउन हो गया। यानी आप यहां देखते हैं कि पॉजेसिव Adjective और पॉजेसिव प्रोनाउन काफी हद तक मिलते जुलते हैं, इसीलिए लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन आज मैं आपको ये कंफ्यूजन दूर कर देता हूं। तो कंफ्यूजन दूर ऐसे हो गया कि एडजेक्टिव्स में कहीं पर भी आपको एस नहीं लगा हुआ इनमें, इसके अलावा और इसके अलावा, लेकिन यहां एस लगा हुआ है, बस यहां माई और माइन का फर्क है। ये प्रोनाउंस का सेक्शन था, पॉजेसिव प्रोनाउंस का। ओके, तो पॉजेसिव Adjective आपको ये है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये सभी के सभी आपको नाउन के साथ उससे पहले लगेंगे। हम चलिए इसका एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लेते हैं।
ओके, तो एग्जाम्पल की बात करें अगर हम, तो my bike is not start या नॉट गेटिंग स्टार्टेड, मेरी बाइक शुरू नहीं हो रही है, it's not turning on. Again, he has taken their food, उसने उनका खाना ले लिया। तो यहाँ पर माई क्या है, पॉजेसिव Adjective है, देयर क्या है, पॉजेसिव Adjective है। Rohan is fighting for his brother, Rohan अपने भाई के लिए लड़ रहा है। हिज अगेन क्या हो गया यहाँ पर, पॉजेसिव Adjective हो गया। तो पॉजेसिव Adjective आप नोट कीजिए कि नाउन के साथ लग रहा है, यहाँ पर ये नाउन है, Adjective, अगेन यहाँ पे नाउन है, Adjective, नाउन है, Adjective. तो पॉजेसिव Adjective में भी हम देखते हैं कि हमको पॉजेसिव Adjective को नाउन के साथ लगा के रखना पड़ता है, नाउन से अलग नहीं रख सकते हम इसको। ओके, नेक्स्ट टाइप जो हम डिस्कस करेंगे अभी Adjective का, वो हो जाएगा डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective, पांचवा टाइप डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective। ओके, तो जब हम डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective की बात करते हैं, an adjective, an adjective which is used to tell whether the noun is near or far. अब थोड़ा सा यहाँ पर आपको हैरानी होगी जानकर कि हम जब बात करते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव्स की, डिमॉन्स्ट्रेटिव्स आपको प्रोनाउन भी सेम है जो, जो आपको एडजेक्टिव्स के हैं। ये आपको अभी यहाँ इस चार्ट से क्लियर हो जाएगा। जब हम इस चार्ट की बात करते हैं तो फॉर नियर नाउन्स और फॉर फार नाउन्स। नियर के लिए सिंगुलर हो जाएगा दिस, प्लूरल दीज, फार के लिए दैट, प्लूरल दोज। अब आप सोच रहे होंगे सर प्रोनाउन भी तो यही था। अगर हम डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन की बात करें तो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस भी दिस, दीज, दैट और दोज है, और अगर हम डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स की बात करें तो वो भी दिस, दीज, दैट और दोज है। तो हम डिफरेंस को कैसे पता लगाएँ? अगर दोनों चीज एक ही है, दोनों एक ही वर्ड्स आपको वही प्रोनाउन भी है, वही Adjective भी है, तो आखिर डिफरेंस कहाँ है? डिफरेंस आपको होता है इस्तेमाल करने के तरीके में, सेंटेंस में आप कहाँ उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको हम क्लियर कर सकते हैं एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ लिखता हूँ, पहले मैं डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखूँगा, तो हम बात करते हैं दिस pen is very costly. अब यहाँ दिस हम देखिए, ये जो वर्ड है, ये जो Adjective है नाउन के साथ लगा, यानी हमने Adjective को नाउन के साथ में रखा, तो अगर ये दिस नाउन के साथ में है, उससे पहले है, तो वो डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective कहलाएगा। लेकिन अगर हम लिखते हैं कि दिस इज अ पेन, ये एक कलम है, ओके, तो जब हम ऐसा लिखते हैं तो हम नोटिस क्या करते हैं कि दिस जो है वो नाउन से बहुत दूर है और इसके जस्ट बाद क्या आ रहा है, एक verb आ रहा है। तो अगर आपके दिस डिमॉन्स्ट्रेटिव के बाद कोई verb आ रहा है तब ये आपको प्रोनाउन है एक, यानी ये नाउन या प्रोनाउन की जगह इस्तेमाल हो रहा है, सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन यहाँ हम जब इसको देखते हैं तो दिस जो है वो क्या है, Adjective के साथ, सॉरी नाउन के साथ यूज हो रहा है। ये वाला कलम, यानी ये एक Adjective का काम कर रहा है। मतलब एक बेसिक रूल होता है कि Adjective हमेशा नाउन के लिए काम करेगा, उसके साथ रह करके उसके बारे में बताएगा, उसके बदले में इस्तेमाल नहीं हो सकता। अगर नाउन के बदले में इस्तेमाल हो रहा है तब तो वो प्रोनाउन है, और अगर नाउन के साथ इस्तेमाल होकर के उसके बारे में बात करता है तब वो Adjective है। ओके, और इस तरह से और एग्जाम्पल्स हम लिख सकते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective का, जैसे those flowers, those flowers are beautiful, वो फूल खूबसूरत हैं, राइट। तो दोज फ्लावर्स, दोज अगेन क्या है यहां पर आपका Adjective हो जाएगा। कौन सा Adjective? तो डिमॉन्स्ट्रेटिव Adjective. ओके, अब लास्ट टाइप हम यहां पर डिस्कस करते हैं, ये हो जाएगा आपको इंटरोगेटिव Adjective. तो बात करते हैं इंटरोगेटिव Adjective की। इंटरोगेटिव Adjective की, तो इंटरोगेटिव Adjective क्या है? An adjective, an adjective which asks question, which asks question related to the noun. तो ऐसा Adjective जो आपको सवाल पूछता है नाउन से रिलेटेड, उसको हम क्या बोलेंगे? इंटरोगेटिव Adjective कहेंगे। ओके, सो इंटरोगेटिव Adjective. अब अगर हम एग्जांपल्स की बात करते हैं तो एग्जांपल इसका होगा व्हाट, हुज और विच। इंटरोगेटिव यानी सवाल ही फॉर्म करेंगे हम, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस का इस्तेमाल करेंगे। तो what colour is your favourite? कौन सा कलर तुम्हारा फेवरेट है? हम नोटिस ये करते हैं कि कलर के साथ आपका व्हाट आया है, नाउन के साथ लगा तो Adjective है। Whose copy is lying, whose copy is lying on the floor, किसकी कॉपी जमीन पर पड़ी हुई है। उसके बाद which, which color shall we use on this wall, इस दीवार पे हमें कौन सी कलर यूज करनी चाहिए। हर केस में हम देखते हैं कि नाउन के साथ लग करके है ये, तो ये क्या है, Adjective है। यानी Adjective का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल ये है कि वो नाउन के साथ ही रहेगा, नाउन की जगह पे नहीं आ सकता। अगर नाउन की जगह पे आ गया, वो नाउन के बदले में आ गया, तब तो वो Adjective रहा ही नहीं। उसको नाउन की मौजूदगी में, नाउन के साथ रह करके नाउन को क्या करना है, डिफाइन करना है, क्वालिफाई करना है, उसके बारे में बात करनी है। और हमने ये भी देखा कि ज्यादातर एग्जाम्पल्स में आपको नाउन के साथ में लगा करके रखना पड़ता है। आपको Adjective ऑफ क्वालिटी में फ्रीडम है कि आप नाउन के साथ लगाएँ या कहीं और लगाएँ सेंटेंस में, और कुछ आपको नंबर्स में भी और क्वालिटी क्वांटिटी में भी, सॉरी। बाकी केसेस में अगर हम डिमॉन्स्ट्रेटिव की बात करें, इंट्रोगेटिव की बात करें, पॉजेसिव की बात करें, तो हमको इन एडजेक्टिव्स को नाउन के साथ में ही रखना है, हम उससे अलग नहीं रख सकते। तो ये आज हमने डिस्कस किया Adjective और उसके टाइप्स को। आई एम श्योर कि ये बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा, और अच्छे से समझ में आ गया है तो इसको जितना ज्यादा आप अपने दोस्तों में, फैमिली में, फ्रेंड्स में, अक्वेंटेंसेस में या अजनबियों को भी फॉरवर्ड कर सकते हैं तो करिए। हम आपके लिए ये सीरीज शुरू रखेंगे और एक-एक करके सारी पार्ट्स ऑफ स्पीच में डिस्कस करूंगा। आज के लिए इतना ही काफी है। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नए पार्ट ऑफ स्पीच के साथ मैं आऊंगा। Thank you so much and have a nice day.